नमस्कार शिक्षार्थियों, शोध पद्धतियाँ और सांख्यिकी की व्याख्यान श्रृंखला में एक बार आपका पुनः स्वागत है। आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे वह है शोध अभिकल्प, जिसको हम इंग्लिश में रिसर्च डिज़ाइन भी कहते हैं। शोध अभिकल्प क्या होता है? किसी भी शोध को सही ढंग से पूरा करने के लिए शोध कार्य प्रारंभ करने से पूर्व उसकी एक विस्तृत कार्य योजना बनाना आवश्यक है। शोध का एक महत्वपूर्ण गुण उसमें उपयुक्त विधि का उपयोग किया जाना है। शोध समस्या का समाधान प्राप्त करने के लिए शोधकर्ता को एक उचित शोध अभिकल्प का निर्धारण करना पड़ता है। शोध का सर्वाधिक महत्वपूर्ण चरण है शोध अभिकल्प या डिज़ाइन बनाना, जिसे हम शोध की रूपरेखा या ब्लूप्रिंट भी कहते हैं। अर्थात पूरा शोध हम किस प्रकार से करेंगे, उसकी क्या पूरी योजना होगी, किस प्रकार हम विभिन्न चरणों का पालन करेंगे और किस प्रकार हम अपने शोध को एक आखिरी रूप देंगे और कुछ परिणाम हासिल करेंगे, इन सब की योजना बनाना शोध अभिकल्प कहा जाता है। उचित एवं सटीक निष्कर्षों तक पहुँचने के लिए इस प्रक्रिया का पूर्व नियोजन अति आवश्यक है और इसी प्रक्रिया को हम शोध अभिकल्प, शोध डिज़ाइन या शोध प्रारूप कहते हैं। इसके अलग अलग नामों से इसको जाना जाता है। शोध अभिकल्प समस्या से संबंधित उद्देश्यों, परिकल्पनाओं से लेकर आंकड़ों के अंतिम विश्लेषण तक उनकी सभी क्रियाओं की योजना बनाना या रूपरेखा बनाना है, जो शोध प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने के लिए की जाती हैं। इस प्रकार यह एक व्यापक कार्य योजना है जिसका अंतिम उद्देश्य शोध प्रश्न का ऐसा उत्तर हासिल करना है जो वैध हो, वस्तुनिष्ठ, परिशुद्ध एवं कम खर्चीला हो। अर्थात पूरी योजना हम इस प्रकार से बनाते हैं जो करने में आसान हो और जिस प्रकार हम उसके परिणामों को हासिल करें वो वैध हो और परिशुद्ध, कम खर्चीले और वस्तुनिष्ठ हों। कई वैज्ञानिकों ने इसकी परिभाषा दी है, जिसमें से कुछ की हम यहाँ चर्चा करेंगे। जैसे एफ़ एन कर्लिंगर के अनुसार शोध अभिकल्प एक योजना, संरचना या रणनीति है जिसकी रचना इस प्रकार से की जाती है कि शोध संबंधी सभी प्रश्नों का उत्तर प्राप्त किया जा सके। एक अन्य परिभाषा के अनुसार जो पी वी यंग ने दी है कि क्या, कहाँ, कब, कितना और किस तरीके से करना है, इस सबके संबंध में निर्णय लेने के लिए जो योजना बनाई जाती है उसको हम शोध अभिकल्प कहते हैं। शोध निर्णयों को ध्यान में रखते हुए समग्र शोध अभिकल्प को हम कई भागों में विभाजित कर सकते हैं। जैसा पहला है प्रतिचयन अभिकल्प, जो एक बड़ी आबादी या समूह से प्रतिनिधि प्रतिदर्श को प्राप्त करने की विधि से संबंधित है। अर्थात जो हमारा जिस जनसंख्या पर हम स्टडी या शोध करना चाहते हैं उससे हम जो सैंपल लेंगे या जो प्रतिचयन प्रतिदर्श हम करेंगे या प्रतिचयन की जो विधि होगी उस, उसका अभिकल्प।
दूसरा है अवलोकन संबंधी अभिकल्प या जो हम अपनी शोध जो अध्ययन है उसमें जो हम ऑब्जर्वेशनल टेक्निक्स यूज़ करेंगे, जो अवलोकन की विधियाँ और स्थितियाँ जिनका हम प्रयोग करेंगे, उसके बारे में जो हम योजना बनाएँगे वह अवलोकन संबंधी अभिकल्प कहलाता है। फिर है सांख्यिकी अभिकल्प, जिसका संबंध है जो हमारा प्रतिदर्श है उसकी संख्या और जो हम जानकारी एकत्र करेंगे उसका वर्गीकरण और जो आंकड़े हम अंत में इकट्ठा करेंगे उसका विश्लेषण हम किस प्रकार से करेंगे, इसकी पूरी रूपरेखा बनाना। फिर है प्रक्रिया परिचालन अभिकल्प। इस स्तर पर प्रतिदर्श जुटाने, अवलोकन की तकनीक और उसके परिणाम तक पहुँचने के लिए उनकी एक पूरी व्याख्या की रूपरेखा तैयार की जाती है। शोध अभिकल्प प्रस्तावित शोध की ऐसी रूपरेखा होती है जिसे वास्तविक शोध कार्य को प्रारंभ करने से पूर्व व्यापक रूप से सोच समझ के पश्चात तैयार किया जाता है। तो इसको तैयार करने के लिए कई सारे बिंदुओं पर विचार किया जाना आवश्यक है। जैसे जो हम शोध कर रहे हैं या जो अध्ययन हम कर रहे हैं उसका क्या प्रयोजन है, उसका आ, आ, किसी अन्य अध्ययन से कोई किसी अन्य विषय से कोई संबंध है, जो हम आंकड़े इकट्ठा करेंगे उसके प्रकार क्या होंगे, आ, उन आंकड़ों को इकट्ठा करने की आवश्यकता क्या है, और जो हम आंकड़े इकट्ठा करना चाह रहे हैं, जो वांछित आंकड़े हैं हमारे, उनका स्रोत क्या होगा, कौन सा हम प्रतिदर्श को हम चुनेंगे, कौन सी जनसंख्या पर हम स्टडी कर सकते हैं, उस अध्ययन का क्षेत्र क्या होगा, कौन से समय में हम शोध करेंगे। कई सारे शोध ऐसे होते हैं जो एक निश्चित समय पर ही करे जा सकते हैं, तो उसका समय हम निर्धारित करेंगे। और निर्धारित समय में अध्ययन पूर्ण करने के लिए हमें क्या कोई अन्य शोधकर्मी की आवश्यकता होगी या कौन कौन से संसाधन हम जुटाएँगे, प्रतिदर्श जो होगा हमारा उसकी संख्या कितनी होगी, उसके जो चुनाव होगा उसका आधार क्या होगा, और आंकड़ों का संकलन हम किस प्रकार से करेंगे, उनका विश्लेषण हम किस प्रकार से करेंगे कि हमें कोई सटीक परिणाम प्राप्त हो, और इसकी हम व्याख्या किस प्रकार से करेंगे, और जो हम शोध कर रहे हैं उसका जो परिणाम आएगा वो क्या आ, कोई नई तकनीक के विकास में मदद करेगा, कोई नीति निर्माण में मदद करेगा या जनहित में इसका कोई उपयोगिता है। इन सब प्रश्नों का उत्तर पहले हम सोचेंगे, इन बिंदुओं पर विचार करेंगे, उसके बाद हम शोध अभिकल्प का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रिया में जो शोध की प्रक्रिया होती है इसमें शोध अभिकल्प का क्या महत्व है। पहला है कि आ, हमारे शोध कार्य को संपादित करने के लिए हमें एक रूपरेखा मिल जाती है जिससे हमें पता होता है कि हमारा शोध कार्य किस दिशा में जा रहा है, जिसको हम कुशलता और आसानी से कर सकते हैं। या हमें शोधकर्ता को समय समय पर निर्देशित करता है, सही दिशा दिशा निर्देश देता है और इससे शोध की सीमा और कार्यक्षेत्र को परिभाषित करने में मदद मिलती है। त्रुटियाँ होने की कम संभावना होती है। कोई अगर आशंका है किसी बारे में, हमें कोई डाउट है तो वो कम करने में मदद होती है। इसके प्रयोग से हमें सटीक परिणाम और विश्वसनीय परिणाम प्राप्त हो सकते हैं और अगर इसकी हम योजना बना लेते हैं शोध की तो हमारे समय की काफ़ी बचत होती है।
यह पूरी शोध प्रक्रिया को व्यवस्थित बनाता है, अनिश्चितताओं को कम करता है और उसकी व्यवहारिक जो समस्याएँ हैं उनको कम करता है, उसकी उपयोगिता बढ़ाने में मदद करता है। और शोधकर्ता ने अगर उचित और अप्रोप्रिएट अगर उसने शोध अभिकल्प का निर्माण किया है तो अगर कोई आने वाली समस्या है तो उसके बारे में उसको पूर्वानुमान हो जाता है, जिससे वह समय पर अपनी समस्या का निवारण कर सकता है। और जो उचित शोध सामग्री के संग्रहण में मदद मिलती है, परिकल्पनाओं के परीक्षण में मदद मिलती है। कोई बाधा हो तो, तो उसके निवारण में मदद मिलती है अगर शोध अभिकल्प को उचित ढंग से तैयार किया गया है। और इसमें शोध अभिकल्प के निर्माण से विश्लेषणात्मक और सांख्यिकी प्रक्रियाओं की पहचान पहले से ही करी जा सकती है, जिससे हमें पता होता है कि आंकड़े किस प्रकार से इकट्ठा करने हैं और उनका विश्लेषण किस प्रकार से करना है, जिससे कि उसकी अच्छे ढंग से व्याख्या की जा सके और परिणाम प्राप्त हो सके। और इसके शोध अभिकल्प के माध्यम से पूरे शोध अध्ययन की एक समग्र समीक्षा भी की जा सकती है पूर्व में, जिससे कि हमें जब शोध कार्य हम शुरू करें, शोधकर्ता शोध कार्य को करे तो उसको उचित दिशा मिलती रहे और वह समय समय पर यह जान पाए कि क्या वह सही दिशा में कार्य कर रहा है या नहीं। कई प्रकार होते हैं शोध अभिकल्प के, क्योंकि शोध विषयों की प्रकृति, जैसे विषयों की प्रकृति अलग अलग होती है तो उससे रिलेटेड जो शोध होते हैं उनकी प्रकृति अलग होती है, उनके उद्देश्य अलग होते हैं, परिकल्पनाएँ अलग अलग होती हैं, तो इसके कारण शोध अभिकल्प भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। आप जैसा विषय चुनें और जिस प्रकार की आप स्टडी करें, जिस प्रकार का आप शोध करें, रिसर्च करना चाहें, उसके आधार पर आप यह डिसाइड करते हैं कि हमारा शोध अभिकल्प किस प्रकार का होगा। कुछ एक के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। <clears throat> पहला है अन्वे अन्वेषणात्मक शोध अभिकल्प या एक्सप्लोरेटरी रिसर्च डिज़ाइन। अन्वेषणात्मक शोध अभिकल्प का संबंध नवीन तथ्यों की खोज करना है या पहले से मौजूद जो तथ्य या सिद्धांत है उनका व्यापक अध्ययन करने के लिए इस अभिकल्प का प्रयोग किया जाता है। जब हम किसी समस्या का चुनाव करते हैं और उस शोध कार्य को करने के लिए हमें कहीं और से कोई ज्ञान प्राप्त नहीं हो पाता, कोई सपोर्टिव स्टडी नहीं मिल पाती, तो ऐसे विषयों को चुनने में इस, इसके विषय में शोध करने में यह शोध अभिकल्प एक्सप्लोरेटरी रिसर्च डिज़ाइन बहुत उपयोगी होता है। और यह किसी भी समस्या या स्थिति को अच्छे तरीके से जानने में, उसको डीप, उसकी डीप नॉलेज देने में हमें मदद करता है। इसका लक्ष्य, इस प्रकार के जो अभिकल्प होते हैं इनका लक्ष्य होता है किसी विषय विशेष में गहन अंतर्दृष्टि प्राप्त करना। और इसके अतिरिक्त कभी-कभी शोध विषय की उपयुक्तता का ज्ञान प्राप्त करने के लिए भी इस प्रकार के शोध अभिकल्प का या अन्वेषणात्मक शोध अभिकल्प का प्रयोग किया जाता है। इसके अंतर्गत हम कई विधियों को अपना सकते हैं, जैसे संबंधित साहित्य का अध्ययन या समीक्षा कर सकते हैं, अगर उस विषय वस्तु के बारे में हम गहन अध्ययन करना चाहते हैं तो उससे संबंधित हम प्रकाशित या अप्रकाशित साहित्य की <clears throat> गहनता से अध्ययन कर सकते हैं या उससे संबंधित कोई संदर्भ शोध पढ़ सकते हैं, रिपोर्ट पढ़ सकते हैं, पत्र पत्रिकाएँ, साहित्य, पुस्तक, लेखक इत्यादि का अध्ययन कर सकते हैं। और शोधकर्ता द्वारा चुने गए विषय से मिलते जुलते विषय पर भी उपलब्ध साहित्य के अध्ययन से इस प्रकार के शोध विषय को अंतिम रूप देने में मदद मिलती है। दूसरा, अनुभव सर्वेक्षण कर सकते हैं, जैसे कोई शोध विषय हमने चुना हो जिसके बारे में कहीं से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही हो तो उसके बारे में जानने के लिए हम इस पर शोध कर रहे या इसके बारे में शोध कर रहे या पूर्व में इससे मिलते जुलते शोधों से रिलेटेड लोगों से बात कर सकते हैं, उनका साक्षात्कार कर सक, कर सकते हैं, जो हमें इस तरह के अभिकल्प को बनाने में मदद करेगा। फिर है अंतर्दृष्टि प्रेरक घटनाओं का विश्लेषण। अन्वेषणात्मक शोध की एक महत्वपूर्ण अनिवार्यता अंतर्दृष्टि प्रेरक घटनाओं का संकलन, वर्गीकरण, विश्लेषण एवं ये तीनों प्रक्रियाएँ हैं। इसका तात्पर्य यह है कि किसी भी विषय विशेष का गहन अध्ययन करके उसकी हमें अंतर्दृष्टि विकसित हो जाती है, अर्थात हमें उसके बारे में गहनता से जानकारी हो जाती है, जिससे हमें तथ्यों को समझने और परिकल्पना विकसित करने में मदद करती है। इस प्रकार के शोध अभिकल्प का उद्देश्य प्रारंभिक जानकारी इकट्ठा करना है, जो समस्याओं को परिभाषित करने और परिकल्पनाओं का सुझाव देने में मदद करता है। इसकी विशेषताएँ क्या होती हैं? इसकी विशेषताएँ हैं इस अभिकल्प के माध्यम से अज्ञात तथ्यों की खोज या सीमित ज्ञान के बारे में व्यापक खोज की जा सकती है और यह घटनाओं में व्याप्त नियमितता और श्रृंखलाबद्धता को स्पष्टता के साथ प्रस्तुत करता है। जहाँ पर ज्ञान सीमित है, जिस जिस शोध विषय हमने चुना है उसके बारे में ज्ञान सीमित है और प्रयोगात्मक अनुसंधान हम इसमें नहीं कर सकते हैं, वहाँ पर इस प्रकार का शोध किया जाता है जो शोध को एक दिशा प्रदान करता है। और इसके आधार पर हम वर्तमान अवधारणाओं का स्पष्टीकरण और उनके, उनसे रिलेटेड कई सारी नई अवधारणाओं की खोज कर सकते हैं। यह शोध अभिकल्प शोध से संबंधित प्रारंभिक सूचनाएँ और सामग्री प्रदान करके शोध को एक निश्चित दिशा प्रदान करता है। इसका उदाहरण हम ऐसे समझ सकते हैं, यदि शोध समस्या हमारी किसी पर्टिकुलर, मान लीजिए हम यह शोध करना चाहते हैं कि पहाड़ में मिलने वाला कोई विशिष्ट फल या कोई विशिष्ट पौधा की उपयोगिता क्या है, तो यह एक ब्रॉड टॉपिक है जो जिस पे हम एक्सप्लोरेटरी रिसर्च डिज़ाइन यूज़ कर सकते हैं। जैसे शोध समस्या हमारी पहाड़ी नीम या जिसको हम तिमूर कहते हैं उसकी उपयोगिता से संबंधित है, तो इसमें इस तरह की शोध अभिकल्प यूज़ किया जा सकता है। तो हम कई सारे आयामों की जानकारी इसमें ले सकते हैं, जैसे पहाड़ में कहाँ पर ये उपयोग में लाया जाता है, कि इसका उपयोग किस विशिष्ट मौसम में किया जाता है, उस विशिष्ट मौसम में उपयोग करने के इसके क्या लाभ हैं, या इसकी कोई उपचारात्मक उपयोगिता है, और अगर यदि है तो वह किन बीमारियों में यूज़ किया जाता है इत्यादि। तो इस तरह से विवरणात्मक जो पूरी इसकी अंतर्दृष्टि से हमें मिल जाएगी इस सब्जेक्ट की, इसके लिए हम इस प्रकार के शोध अभिकल्प का यूज़ करते हैं। फिर है एक्सप्लेनेटरी और डिस्क्रिप्टिव रिसर्च डिज़ाइन, जिसको हम विवरणात्मक और वर्णनात्मक शोध अभिकल्प कहते हैं। यह किसी स्थिति, समूह या व्यक्ति विशेष की विशेषताएँ जानने के लिए प्रयोग किया जाता है और उससे संबंधित वास्तविक तथ्यों के आधार पर उसका विवरण प्रस्तुत किया जाता है। इस पे इस अभिकल्प के द्वारा जो तथ्य या घटनाएँ होते हैं उनको उनके शुद्ध रूप में ही प्रस्तुत करने पर बल दिया जाता है। वर्णनात्मक शोध अभिकल्प के अंतर्गत जन, जनगणना प्रतिवेदन एवं किसी विषय से जुड़े लोगों के विचारों के अध्ययन को रखा जा सकता है। और जब इस प्रकार का शोध अभिकल्प हम बनाते हैं, रूपरेखा बनाते हैं, तो उसमें हम प्रश्नावली, साक्षात्कार, अवलोकन, इन सब के माध्यम से तथ्य सामग्री संकलन करने की रूपरेखा बनाते हैं और साथ ही इसमें घटनाओं का उल्लेख भी किया जाता है जिसके आधार पर यथार्थता का अध्ययन किया जा सकता है। इसके उद्देश्य हैं, जैसे मैंने अभी बताया कि किसी विषय वस्तु या किसी विशेष व्यक्ति, समूह या स्थिति की विशेषताओं का सटीक चित्रण प्रस्तुत करना, वर्तमान स्थिति की व्याख्या करना, उसकी आवृत्ति के बारे में जानकारी एकत्रित करना और जो हमारे वेरिएबल्स जो हमने चुने हुए हैं उनके बारे में आपस में सहसंबंध बनाना। और इसकी कई सारी विशेषताएँ हैं, जैसे यह पूर्ण और यथार्थ सूचना देता है, यह निर्धारित करता है कि दो से दो या दो से अधिक चरों के बीच में कोई संबंध है या नहीं। और इस प्रकार के शोध अभिकल्प में तथ्यों का संकलन किसी भी वैज्ञानिक विधि के द्वारा किया जा सकता है, जैसे साक्षात्कार कर सकते हैं और अनुसूची और प्रश्नावली, प्रत्यक्ष निरीक्षण कर सकते हैं, सहभागी निरीक्षण कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इस प्रकार के हम डिफरेंट टूल्स टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। परंतु इस टाइप के शोध अभिकल्प में मिथ्या झुकाव और पूर्व धारणाओं से बचाव आवश्यक है। और इसमें एकत्रित आंकड़ों की व्याख्या कई प्रकार से की जा सकती है। जैसे हमारे यहाँ शोध समस्या है किसी पर्टिकुलर अगर हम पहाड़ में या हम शोध समस्या का चयन करें, जैसे पहाड़ का ही उदाहरण मैं फिर से आपको बताऊंगी। जैसे किसी पर्टिकुलर जनजाति अगर हमने वहाँ पे चुनी है तो उनसे उनके लोगों की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं क्या हैं, उनका आहारीय पैटर्न क्या है, विस्तृत अध्ययन कर सकते हैं हम उसका, या ग्रामीण महिलाओं की दिनचर्या क्या है और उनका ऊर्जा व्यय क्या है, उनका आहारीय पैटर्न क्या है, इस बारे में अगर हम स्टडी करना चाहें तो हम वर्णनात्मक शोध अभिकल्प का प्रयोग करते हैं। फिर है नैदानिक शोध अभिकल्प। नैदानिक शोध अभिकल्प किसी समस्या के वास्तविक कारणों को जानने के लिए, उनका निवारण करने के उद्देश्य से कोई उसका सुझाव देने के लिए, समस्या का सुझाव देने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसके शोध कार्य में समस्या का पूर्ण एवं विस्तृत अध्ययन वैज्ञानिक तरीके से किया जाता है, जिससे समस्या की गहराई में पहुँचा जाकर उसके संभावित कारणों का पता लगाया जाता है। इसकी कई विशेषताएँ हैं, जैसे इसमें समस्या के समाधान की खोज करी जाती है और वैज्ञानिक पद्धति का निश्चित रूप से अनुसरण किया जाता है। उसके आधार पर ही परिकल्पना निर्माण और उसके अध्ययन का संचालन किया जाता है। नैदानिक शोध कार्य की आवश्यकता सामाजिक व्यवस्था व सामाजिक संबंधों से उत्पन्न सामाजिक समस्याओं को शीघ्र अतिशीघ्र उपाय करने और उपचार की खोज करने से संबंधित होती है। और इसमें सर्वप्रथम वैज्ञानिक ढंग से समस्याओं के कारणों का सही रूप से पता लगाया जाता है। उसके उसके बाद उसको उस समस्या के निवारण के सुझाव दिए जाते हैं और उस समस्या का उपचार के विषय में वर्णनात्मक और विश्लेषणात्मक प्रस्तुतिकरण किया जाता है। इसमें उदाहरण हम ले सकते हैं, जैसे मान लीजिए हम आहारीय रेशे पर हम शोध करना चाह रहे हैं। कोई आहारीय रेशे का पर्टिकुलर स्रोत हमने लिया है, मान लीजिए कोई विशिष्ट टाइप का फ्रूट हमने चुना है, तो उससे बने व्यंजन क्या कब्ज़ को दूर करने में मदद कर सकते हैं। तो ये अगर हम इस पर स्टडी करना चाह रहे हैं तो हम नैदानिक शोध अभिकल्प की प्रयोग कर सकते हैं। इसमें हमारी समस्या है और उसका निवारण का तरीका है। तो जब हम समस्या और उसके निवारण का अध्ययन करेंगे तो हम इस प्रकार के शोध अभिकल्प का प्रयोग कर सकते हैं। फिर प्रयोगात्मक शोध अभिकल्प। प्रयोगात्मक शोध अभिकल्प का प्रयोग चरणों के बीच कारणात्मक संबंधों का परीक्षण करने हेतु किया जाता है और इसमें किसी न किसी तरीके का प्रयोग समाहित होता है। नियंत्रित दशाओं में निरीक्षण परीक्षण के द्वारा शोध समस्या का व्यवस्थित अध्ययन करने की रूपरेखा को ही हम प्रयोगात्मक शोध अभिकल्प कहते हैं और ज़्यादातर स्थितियों में स्थितियों में जो प्रयोगशाला परीक्षण होते हैं वह इस तरीके के शोध अभिकल्प के अंतर्गत आते हैं। यह विधि समूह में किए जाने वाले अध्ययनों पर आधारित होता है और इसमें दो तरीके के समूह होते हैं, नियंत्रित और प्रायोगिक। हम जिस जिस विषय पर शोध करना चाहते हैं उसका हम नियंत्रित और प्रायोगिक समूह पर अध्ययन करते हैं और इस तरीके का प्रयोगशाला में किया गया अध्ययन प्रयोगात्मक शोध अभिकल्प के द्वारा ही किया जाता है। तो शिक्षार्थियों, आपने इस व्याख्यान में विभिन्न प्रकार के शोध अभिकल्प और शोध अभिकल्प की परिभाषा और उसकी उद्देश्य, उसके विशेषताओं और उसके महत्व को जाना। इस व्याख्यान के अगले भाग में हम कुछ अन्य शोध अभिकल्पों के प्रकार के बारे में जानकारी लेंगे। धन्यवाद।